श्कार आपका सौइः है आदि त्थागूइ ये चम्मे हम आज बनाएंगे पूरी पकारा उसके लिए हमें इन चीजों की आवश्यक्ता होंगी जैसे की यहाँ पे मैंने लिया है प्लें फ्ला वन कप यहाँ पे लिया है मैंने 1厚 कप पेशं यहाँ पर यहाँ पिली यहाँ हाफ टेल स्पून सफेद नमक यहां पे है हल्दी हाफ टेल स्पून हाफ टेल स्पून रेड चिली पाउडर हाफ टेल स्पून चीरा पाउडर हाफ टेल स्पून सूखे मेथी यहां पे लिए मैंने प्याज लिया है जिसे मैंने फाइन चॉप कर लिया है आप यहां देख सकत लिया है हम इसका बनाएंगे तो बनाएंगे सॉफ्ट बनाएंगे डू यह देखिए यहां पर मेरा ठोल शेडी हो चुका है हमें सॉफ्ट बनाना है डू उसके बाद यहां पर मैंने एक बॉल लिया है इसमें हम डालेंगे अपना फैसन हाफ कप पैसन मैंने इसमें डाल दिय पियाज डालेंगे और हरा धन्य जयक्र दालेंगे पियाज यह साथ इब हिंगेoter हम स्पाइस के स्पाइस निस हम Ihr's मैंने आपको पहले बता दिया कि मैंने सार्य स्पाइस त्लाव टेवर बैसपून लिया है मैं सार्य को एक साथ डाल दूह even हमें अच्छीद किसे मिक्स करना है ए अमसे अच्छीद किसे मिक्स करना है कीर्ष यहां पर टालेंगे अपना निम्मू का रस में निम्मू के पीच अठा दिये हैं यहां फिर हमें डालेंगे, वौतर थोड़ो थोड़ा वाटर डालेंगे और इसे हम मिक्स करेंगे यह देखिए यहाँ पर हमारा मिक्षर रेडी हो चुका है उसके बाद हमें यहाँ पर हम अपने आटे को स्लैप पर लेंगे यह थोड़ो सॉफ्ट वह आप यहाँ देख सकते हैं मेरे वीडियो में हम अपर डो पर थोड़ा वह लगाएंगे तेल और फिर सच्छी देख से स्प्रेट करेंगे इस तरह से फिर हम इसे रूल करेंगे यह देखिए यहाँ पर यह रूल हो चुका है हम इसे इतना पतला इसे हम फिलना है देखिए अब हम एक लास लेंगे फिर हम इससे साइड में रखके प्रेस करेंगे उपर से हमें गोल शेप मिल जाए कुछ इस तरह से हम एक रोटी पर चार बनाएंगे हम इसके साइड निकाल लेंगे जो एक्स्ट्रा साइड से इसके देखिए कितने असानी से निकल गया अब हम इससे निकाल लेंगे और इससे एक से रखेंगे और जो वारा पास जो बाकी का डो है हम इसके भी इस तरह से पना लेंगे यह दिखिए यहां पर हमारी फूरिया रेडिया हो चुकिए हम इतने शिर्ट्रे बनाएंगी फूरिया उसके बाद हमें मैंने यह पर रिफाइन डॉल लिया है हम इसे हीट कर लेंगे खराई में 6 मिनिट बाद यह अच्छे देखे से हीट हो चुका है हम अपना फ्लेम तो लो कर लेंगे फिर हम अपना पूरी लेंगे ऐसे हाग पे फिर हम अपना यह मिक्षर लेंगे जो हमने मिक्षर यहां पर फ्रेडी किया था हम मिक्षर लेंगे और इस पर सेंटर में ऐसे रख दे आप यहां देख सकते हैं कुछ इस तरह से फिर उसके बाद हम इसे रिफाइन ओयल में सेंटर में छोड़ देंगे इस तरह से और हम अपना फ्लेम तुरह लोड रखेंगे देखिए हमारी पूरी फ्राइ हो रही है और यह फुल भी चुकी आप देख सकते हैं अब इसे हम टर लोड फ्लेम पर रखेंगे अपना गया इसको हम इसे जब तक ब्राइन करेंगे जब तक यह गोल्डन ब्राउन ना हो जाए के छहां अपको अजी है यहां पर देख सकते हमारी फुरि गोल्डन ब्रावन हो चुखी है हम इसे निकाल लेंगे देखिव् reacting से गोल्डन भाँन हो चुका निचाल देखी अपने, त्लिटी ह में इस एस बहुत अच्छाए है और यह फुले बेट है guys if you like my video so please don't forget to like subscribe and share this video thank you guys